Hey guys welcome back for new video. तो गाइस आज हम बात करने जा रहे हैं 200 मेगापिक्सल कैमरा क्वालिटी के साथ लॉन्च हुए Redmi Note 15 Pro 5G smartphone के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि आए दिनों भारतीय मार्केट में स्मार्टफोन कंपनियां अपने कैमरा को बेस्ट से बेस्ट बनाने में जुटी हुई है। इसी बीच Redmi ने निकाला है अपना Redmi Note 15 Pro 5G smartphone। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको मिलेगी बेस्ट बैटरी बैकअप और बेस्ट कैमरा क्वालिटी। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन की लुक एंड डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम एंड काफ़ी स्टाइलिश आपको देखने को मिलेगा। तो इसके पूरे स्पेक्स एंड फीचर आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो इससे पहले अगर आज आप चैनल पर पहली बार विजिट करें हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले स्मार्टफोन की डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर आपको 6.72 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसके साथ आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा। स्मार्टफोन के अंदर आपको प्रोसेसर में स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको एट जी बी की रैम और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिलेगी। अगर यह स्मार्टफोन आप गेमिंग के लिए भी परचेज कर रहे हैं तो गाइस यह स्मार्टफोन आपको गेमिंग के लिए भी एक बेस्ट स्मार्टफोन बन सकता है। तो दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर कैमरा क्वालिटी की बात करें तो इसके अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें मेन कैमरा आपको 200 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा और जिसके साथ आपको 48 मेगापिक्सल का रेयर और 8 मेगापिक्सल का एआई लेंस कैमरा देखने को मिलेगा। और उसी प्रकार स्मार्टफोन के अंदर आपको 48 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी काफ़ी बेस्ट एंड काफ़ी प्रीमियम आपको देखने को मिलेगी। स्मार्टफोन के दोनों कैमरे से आप 4K and 8K में वीडियो को शूट कर सकते हो। बात करें स्मार्टफोन में पावर देने के लिए बैटरी बैकअप की तो इसके अंदर आपको 7800 एम एच की बड़ी और दमदार बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि इस सेगमेंट के मोबाइल में काफ़ी बेस्ट एंड काफ़ी ज़्यादा बैटरी प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों Redmi का यह स्मार्टफोन आपको जल्द ही इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि Redmi के स्मार्टफोन के अंदर आपको Xiaomi का न्यू फीचर का अपडेट देखने को मिलता है। उसी प्रकार इस स्मार्टफोन के अंदर आप भी आपको एक नया Xiaomi का अपडेट देखने को मिलेगा, जो काफ़ी यूनिक एंड काफ़ी प्रीमियम होता है। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और आपको Redmi के स्मार्टफोन कैसे लगते हैं वो भी कमेंट में जरूर बताएं। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय गाइस।